Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग जो सीटेट का पेपर हुआ था 29 दिसंबर 2022 को, उसका ईवीएस वाला पार्ट सॉल्व करेंगे। और आप लोग देखो आपकी तैयारी कैसे चल रही है, थर्टी क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आप कर पा रहे हो। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं, यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, हमारे देश में एक ऐसा राज्य है जहाँ के ग्रामीण लोग फसल पकाने के पश्चात त्यौहार मनाते हैं, सब साथ में खाना पकाते हैं, खाते हैं, गाते हैं और नाचते हैं। यहाँ का विशेष चिराव नृत्य करते हैं। इस नृत्य में बांस की डंडी लेकर दो दो लोगों की जोड़ी जमीन पर आमने सामने बैठती है। ढोल की ताल पर लोग बांस की डंडियों को जमीन पर पीटते हैं। बांस की डंडियों के बीच लोग एक कतार में खड़े होकर कूदते हैं और नाचते हैं। यह राज्य है। अब देखो यहाँ पे जो कीवर्ड यहाँ पे बता दिया गया आपको कि चिराव नृत्य करते हैं। कौन सा नृत्य करते हैं? चिराव नृत्य करते हैं। तो ये नृत्य करते हैं मिजोरम के लोग। तो यहाँ पे पहला ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन। की बात कहाँ की हो रही है? ये बात हो रही है मिजोरम राज्य की। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे, खेजड़ी वृक्ष के बारे में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। अब ए ऑप्शन दिया गया है, यह वृक्ष मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है। तो बिल्कुल सही बात है, यह वृक्ष जो है मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है। ये जो ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा। उसके बाद अगला ऑप्शन दिया गया है, उसके बाद अगला ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे खेजड़ी वृक्ष के बारे में, इसे बढ़ने के लिए अधिक पानी की आवश्यकता नहीं है। तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है, इसको बढ़ने की आवश्यकता नहीं, ज़्यादा मतलब पानी की जरूरत नहीं पड़ती। रेगिस्तान में कहाँ पे ज़्यादा पानी मिलता है, तो ये भी बिल्कुल सही दिया गया है। इसकी छाल दवाई बनाने के काम आती है और इसकी लकड़ी को कीड़ा भी नहीं लगता। तो ये भी बिल्कुल करेक्ट दिया गया है इस वृक्ष के बारे में। उसके बाद डी ऑप्शन दिया गया है, इसके तने में पानी एकत्र होता है जिसे लोग पतली पाइप द्वारा पीते हैं। तो बिल्कुल गलत दिया गया है, तने में नहीं पानी इसके एकत्र होता है, इसकी जड़ों में पानी एकत्र होता है। यह वृक्ष छायादार नहीं, तो ये भी बिल्कुल ही गलत ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ जो करेक्ट ऑप्शन थे ए, बी और सी वाले जो कथन दिए गए ये तीनों करेक्ट थे। तो इस क्वेश्चन के अनुसार पूछा गया इनमें सही कथन है, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ए, बी और सी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, निम्नलिखित में से तीन पेट्रोलियम उत्पादों के समूह को चुनिए। मोम, कोल तार, grease, paint, plastic, rayon, LPG, coal tar, ethanol, kerosene, diesel, methane. तो यहाँ पे पूछा गया कि जो तीन पेट्रोलियम उत्पाद के समूह कौन से हैं इसमें से, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि मोम और कोल तार और ग्रीस, ये तीनों पेट्रोलियम उत्पाद के समूह हैं।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर डायरेक्शन के बारे में, देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया गया है, किसी एडवोकेट का घर एक्स पर है, कोर्ट वाई पर स्थित है। एडवोकेट के घर से कोर्ट जाने के लिए कोई सीधी सड़क नहीं है, अतः एडवोकेट पहले ए पर जाते हैं जो ए के ठीक पूर्व में 100 मीटर की दूरी पर स्थित है। फिर वह बी पर जाते हैं जो ए के ठीक दक्षिण में 500 मीटर की दूरी पर है। फिर वह सी पर जाते हैं जो बी के ठीक पश्चिम में 50 मीटर की दूरी पर है और अंत में वह वाई पर कोर्ट पहुंचते हैं जो सी के ठीक उत्तर में 60 मीटर की दूरी पर है। कोर्ट के सापेक्ष एडवोकेट के घर की दिशा क्या है, ये हमें बताना है। तो यहाँ पर देखो इस क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे। अब देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया गया, जैसे कि एक्स क्या है, एक्स पर घर है, किसी वो जो वकील है एक्स पर घर है उसका, को यहाँ पे करो, देखो इसको ऐसे करते हैं, कोई वकील है उसका घर कहाँ पे, एक्स पर है, एक्स पर, ठीक है। उसके बाद वो 100 मीटर की दूरी पर एडवोकेट पहले ए पर जाते हैं जो एक्स के ठीक पूर्व में 100 मीटर की दूरी पर है। तो डायरेक्शन ऐसे होती है, ये वाली, ये ईस्ट होती है, ये वेस्ट होती है, और ये होती नॉर्थ और ये होती साउथ। तो सौ, सौ मीटर क्या है पूर्व में जाता है, तो यहाँ पे आ गया 100 मीटर चल, चल के यहाँ पे। उसके बाद फिर वह बी पर जाते हैं जो ए के ठीक दक्षिण में, तो साउथ वाली डायरेक्शन ये होगी, तो 500 मीटर गया यहाँ पे। और उसके बाद 50 मीटर की दूरी पर है और अंत में वाई पर कोर्ट पहुँचते हैं। और कहाँ पे पहुँचे ये, 50 मीटर की दूरी ऐसे पहुँचे, 50 मीटर की दूरी तय की, बी के ठीक पश्चिम में 50 मीटर की दूरी पर, और अंत में वह वाई पर कोर्ट पहुँचते हैं, सी के ठीक उत्तर में है। जो सी क्या है, सी के ठीक उत्तर में ऐसे यहाँ पे चलेंगे और कितनी दूरी तय की, 60 मीटर की दूरी तय की, 60 मीटर की दूरी तय की। अब यहाँ पे पूछा क्या है, कोर्ट के सापेक्ष एडवोकेट के घर की दिशा है, तो कोर्ट ये यहाँ पे है, ठीक है। तो डायरेक्शन ऐसे पहुँचेगी ऐसे ये, तो ये वाली जो डायरेक्शन आएगी, ये वाली डायरेक्शन हो जाएगी उत्तर पश्चिम, ये नॉर्थ है ये वेस्ट है, इनके दोनों के बीच में जो डायरेक्शन है वो हो जाएगी उत्तर पश्चिम। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। ये जो क्वेश्चन पूछा गया है कि कोर्ट के सापेक्ष एडवोकेट के घर की दिशा है, तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तर पश्चिम है, उत्तर पश्चिम। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कोई लड़का वलसाड से नागरकोइल जाने के लिए 12 सितंबर 2022 को एक ट्रेन में सवार हुआ। यह ट्रेन 17:30 बजे वलसाड से चलकर 14 सितंबर 2022 को 5 बजे नागरकोइल पहुंची।
यदि इस समय अंतराल में ट्रेन द्वारा चली गई दूरी दो हज़ार उनसठ किलोमीटर है तो ट्रेन की औसत चाल क्या है? तो ट्रेन की औसत चाल निकाल आप लोग निकालेंगे। औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी, कुल दूरी बटे कुल समय, कुल समय। तो यहाँ देखो दूरी बताई गई कि कुल दूरी कितनी है, दो हज़ार उनसठ है, और उसके बाद कुल समय आपको यहाँ निकालना है, और उसके बाद उसको समय, दूरी को क्या है, समय से डिवाइड कर देना, तो औसत चाल इसकी आ जाएगी। ये आप लोग घर में खुद करना और इसका आंसर आ जाएगा 58 किलोमीटर। देखना कितने लोगों का सही हो रहा है, कितने लोगों का गलत हो रहा है। अगला क्वेश्चन दिया गया यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गंगा जल को स्वच्छ करने के लिए एक परियोजना मिशन है? जल शक्ति, नमामि गंगे, गंगा आमंत्रण अभियान, जल शक्ति, राष्ट्रीय स्वच्छ Ganga mission, Ganga action plan, Namami Gange या फिर यमुना एक्शन प्लान। तो यहाँ पे जो दिया गया है कि गंगा जल को स्वच्छ करने के लिए जो परियोजनाएं हैं वो है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन और गंगा एक्शन प्लान। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, भोजन के निम्नलिखित समूहों में से उस समूह का चयन कीजिए जिसमें सभी इकाई प्रोटीन समृद्ध स्रोत हों। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हमने बताना कि प्रोटीन सबसे ज़्यादा किसमें मिलेगा। अब यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया गया है अंडे, दालें और मछली। उसके बाद है बादाम, मक्का, दूध, संतरा, मक्खन, अंडे। उसके बाद है दही, दूध, चावल। तो यहाँ जो सबसे ज़्यादा प्रोटीन मिलेगी वो मिलेगी अंडे में और दालों में और मछली में। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निम्नलिखित में से वह युगल चुनिए जो हमारे देश के एक राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश से मिलकर बना है। अब ऑप्शन ए दिया गया अरुणाचल प्रदेश और पुदुचेरी। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगी कि अरुणाचल प्रदेश एक राज्य है और पुदुचेरी क्या है, एक केंद्र शासित प्रदेश है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन ही बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निम्नलिखित में से राज्यों के उस समूह को चुनिए जिनके समुद्र तट बंगाल की खाड़ी पर हैं। अब ऑप्शन ए दिया गया आंध्र प्रदेश, ओडिशा, तमिलनाडु। अब देखो कैसे मालूम चलेगा कि बंगाल की खाड़ी पर कौन है, कौन अरब सागर तरफ है। तो यहाँ देखो हमारा जो क्या है, ये ऐसे हमारा नक्शा है। तो जैसे कि ये आंध्र प्रदेश वगैरह यहाँ पे बसे हैं, यहाँ पे नीचे साइड में। तो देखो इस साइड वाले जितने भी राज्य होंगे वो होंगे बंगाल की खाड़ी पे, और इस साइड वाले जितने भी राज्य होंगे वो होंगे अरब सागर में। जो यहाँ पे डिवाइड करेंगे इसको ऐसे, ठीक है। तो इधर वाले राज्य कहाँ पे पड़ेंगे, बंगाल की खाड़ी में, इधर वाले पड़ेंगे अरब सागर में। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन के अनुसार जो पूछा गया है कि बंगाल की खाड़ी पर है, तो यहाँ पे आंध्र प्रदेश, ओडिशा और तमिलनाडु, यही वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन पूछा गया है, मध्य प्रदेश के तीन समीपवर्ती राज्य हैं, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा कि मध्य प्रदेश के तीन समीपवर्ती राज्य ये हो जाएंगे, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन से रोग मच्छरों द्वारा जनित हैं? निमोनिया, डेंगू, खसरा, मलेरिया। तो यहाँ जो मच्छरों द्वारा फैलाए जाने वाले रोग है तो वो एक तो डेंगू हो गया और दूसरा हो जाएगा मलेरिया। तो यहाँ पे बी वाले ऑप्शन और डी वाला ऑप्शन जो है मच्छरों द्वारा फैलाया जाता है, तो इस क्वेश्चन के अनुसार यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बी एंड डी। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, किसी परितंत्र में निहित है, किसी परितंत्र में निहित है एक क्षेत्र के जीवित प्राणी, एक क्षेत्र के केवल भौतिक कारक, एक क्षेत्र के जीवित प्राणी और भौतिक कारक दोनों, एक क्षेत्र के अपघटक और भौतिक कारक। तो यहाँ पे एक परितंत्र में क्या क्या चीज़ें निहित होती हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा एक क्षेत्र में जीवित प्राणी एवं भौतिक कारक दोनों। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, राज्य और नृत्य के सही युग्म का चुनाव कीजिए। एक कर्नाटक कथक, तमिलनाडु लावणी, असम बुइया और आंध्र प्रदेश कुचिपुड़ी। तो यहाँ करेक्ट ऑप्शन दिया गया जो कुचिपुड़ी होता है ये आंध्र प्रदेश का नृत्य है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और यहाँ पे देखो जो अन्य नृत्य दीजिए है, कथक दिया गया है, तो कथक होता है उत्तर प्रदेश का, लावणी जो होता है ये महाराष्ट्र का होता है, महाराष्ट्र का। उसके बाद जो दिया गया है बुइया, ये होता है अरुणाचल प्रदेश का। तो ये भी आपको सब याद रखने हैं, अरुणाचल प्रदेश का। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी एक पौधा घर गैस नहीं है? पौधा घर गैस से तात्पर्य है ग्रीन हाउस गैस नहीं है। C O two, N two, N two O और सी एच फोर। तो यहाँ जो एन टू है यह पौधा घर या ग्रीन हाउस गैस नहीं है, जबकि C O two, N two O और सी एच फोर ये सभी क्या है, ग्रीन हाउस गैस के अंतर्गत आती हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया यहाँ पे, ओजोन की परत के ओजोन की परत के अवक्षय को नियंत्रित करने हेतु उन्नीस सौ सत्तासी में एक अंतर्राष्ट्रीय संधि पत्र समझौता पर हस्ताक्षर किए गए, जिसे कहा गया जिसे कहा गया था मॉन्ट्रियल संलेख। क्या कहा गया था? मॉन्ट्रियल संलेख कहा गया।
अब यहाँ पे सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि ईवीएस में नैदानिक परीक्षण शिक्षक की सहायता करेंगे। जो नैदानिक परीक्षण होते हैं शिक्षक की किस चीज़ में सहायता करते हैं ये हमें बताना है। अब ऑप्शन ए दिया गया है कि विद्यार्थियों का बुद्धि भागफल ज्ञात करने में, ये ऑप्शन बिल्कुल ही गलत हो जाएगा कि जो नैदानिक परीक्षण होते हैं वो बुद्धि भागफल ज्ञात करने में हेल्प नहीं करते हैं। उसके बाद बी ऑप्शन दिया गया है ईवीएस के शिक्षण अधिगम के दौरान विद्यार्थियों द्वारा सामना की गई समस्याओं का आकलन करने में। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही दिया गया है कि जो नैदानिक परीक्षण होते हैं वो शिक्षण अधिगम के दौरान जो समस्याएं हो विद्यार्थियों के सामने आती हैं उनका आकलन करने में हेल्प करते हैं। उसके बाद सी ऑप्शन दिया गया है, सी ऑप्शन दिया गया है विद्यार्थियों के अधिगम की गति का आकलन करने में। तो जो नैदानिक परीक्षण होते हैं वो अधिगम की गति का आकलन करने में हेल्पफुल नहीं होते, तो ये ऑप्शन बिल्कुल गलत हो जाएगा। उसके बाद डी ऑप्शन दिया गया ईवीएस में विद्यार्थी कितना बढ़िया प्रदर्शन करेगा यह ज्ञात करने में, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे नैदानिक परीक्षण के अनुसार यहाँ पे बी ऑप्शन और डी ऑप्शन सही था, तो इस क्वेश्चन में हमारा सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बी एंड डी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, प्राथमिक स्तर पर निर्माणात्मक आकलन सम्मिलित करता है। निर्माणात्मक आकलन किन किन चीज़ों को सम्मिलित करता है? अब ऑप्शन ए दिया गया है शिक्षकों को उनके शिक्षण के प्रभाव के संदर्भ में प्रतिपुष्टि देने में, बिल्कुल सही दिया गया यहाँ पे। शिक्षण में कमियों को पहचानने में, ये भी बिल्कुल सही दिया गया है। मासिक रिपोर्ट कार्ड बनाने में, विद्यार्थियों के अधिगम अंतराल को ज्ञात करने में। तो यहाँ जो निर्माण निर्माणात्मक आकलन है वो मासिक रिपोर्ट कार्ड बनाने में इसको सम्मिलित नहीं करता है। और यहाँ पे जो ए ऑप्शन बी और डी ऑप्शन दिए गए हैं, ए बी और डी, ये तीनों निर्माण निर्माणात्मक आकलन इन तीनों चीज़ों को सम्मिलित करता है। तो यहाँ पे ए बी और डी ऑप्शन करेक्ट है। तो इस क्वेश्चन के अनुसार यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं, तो यहाँ पे जो ऑप्शन इसमें से बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ए बी और डी ऑप्शन सही है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अप्रेक्षित शिक्षण सामग्री है? Chart, slide, film strip, epidiascope. तो यहाँ पे पूछा गया कि अप्र अप्रचेत अप्रक्षेपित शिक्षण सामग्री है वो है चार्ट। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है नाइनटीन नंबर, श्री रोहन ने विषय जल का संरक्षण पर एक भूमिका निर्वहन का आयोजन किया। अपनी कक्षा में रोहन द्वारा इस भूमिका निर्वहन को आयोजित करने का क्या उद्देश्य है? तो जो रोहन क्या है, कोई शिक्षक है, वो अपने कक्षा में जल का संरक्षण विषय पर एक आयोजन आयोजित करता है, तो उसका मतलब मुख्य भूमिका क्या है? अब ऑप्शन दिए गए, वह विद्यार्थियों को भावी पीढ़ियों के लिए जल के संरक्षण की आवश्यकता के प्रति संवेदनशील बनाना चाहता है। बी ऑप्शन दिया गया है, वह विद्यार्थियों को समाज में जल के संरक्षण के विषय में जानकारी के अभाव से अवगत कराना चाहता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल सही दिया गया है कि वह विद्यार्थियों को भावी पीढ़ियों के लिए जल के संरक्षण की आवश्यकता के प्रति संवेदनशील बनाना चाहता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि ईवीएस की पाठचर्या की रूपरेखा बनाई गई है। ईवीएस की जो पाठचर्या की रूपरेखा बनाई गई है अधिगम के सामाजिक रचनावाद के परिप्रेक्ष्य में, अधिगम के सामाजिक रचनावाद के परिप्रेक्ष्य में बनाई गई है ईवीएस की पाठचर्या जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, कक्षा में ईवीएस विषयों का संपादन करते समय शिक्षक को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए? अब ऑप्शन ए दिया गया है, विद्यार्थियों को प्रश्न पूछने के लिए हतोत्साहित करने से, भूमिका निभाने से, कठपुतलियों को, को उपयोग से, समूह कार्य से। तो यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया किससे बचना चाहिए, तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल गलत दिया गया है कि विद्यार्थियों को प्रश्न पूछने के लिए हतोत्साहित करने से। विद्यार्थियों को प्रश्न पूछने के लिए हतोत्साहित न करना चाहिए, जबकि उनको प्रोत्साहित करना चाहिए। तो यहाँ पे ए ऑप्शन ही, ए ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि विद्यार्थियों के लिए ईवीएस पाठ्यक्रम में विषयों और उपविषयों का चयन किया गया है। विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा में मुद्दों का एक सामान्य अंतर्पृष्ठ प्रदान करने के लिए, दिलचस्प तरीके से ईवीएस सीखने के लिए, गतिविधियों को सरल से जटिल की ओर संचालित करने के लिए, तत्काल पर्यावरण की बेहतर समझ को विकसित करने के लिए। तो यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया है कि विद्यार्थियों के लिए ईवीएस पाठ्यक्रम में विषयों और उपविषयों का चयन किया गया है, वो इसलिए किया गया है कि तत्काल पर्यावरण की बेहतर समझ और तत्काल पर्यावरण की बेहतर समझ को विकसित करने के लिए। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय या फिर उपविषय नीचे दी गई दक्षता से संबंधित हो सकता है? उन लोगों के लिए परामर्श और मानसिक कल्याण के बारे में सुझावों का मूल्यांकन करता है जिन्होंने आपदा का सामना किया है और अपने घर को खोने का आघात का सामना किया है। तो ये पूछा गया कि ये जो यहाँ पे कथन दिया गया किसके बारे में, तो ये बताया जा रहा है आश्रय के बारे में। किसके बारे में? घर का मतलब आश्रय के बारे में बात हो रही है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, ईवीएस में पानी की बर्बादी और इसके संरक्षण के शिक्षण के लिए सबसे उपयुक्त रणनीति हो सकती है। चर्चा, सर्वेक्षण और चर्चा, साक्षात्कार, प्रयोग। तो यहाँ पे ईवीएस के जो पानी जो पानी की बर्बादी होती है उसके संरक्षण के लिए जो सबसे प्रभावी रणनीति होगी वो होगी सर्वेक्षण और चर्चा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि विद्यार्थियों के पर्यावरण की समग्र समझ विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अनुभव अत्यंत महत्वपूर्ण है? तो पर्यावरण की समग्र समझ विकसित करने के लिए बच्चों में जो सबसे उपयुक्त अनुभव होगा वो होगा प्रासंगिक अनुभव। कौन सा अनुभव? प्रासंगिक अनुभव। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, एक ईवीएस शिक्षक समूह कार्य के दौरान सहयोग के आकलन के लिए एक सहकर्मी आकलन रूब्रिक तैयार करता है। निम्नलिखित में से कौन सा आयाम सहयोग का हिस्सा नहीं होना चाहिए? भागीदारी, नेतृत्व, सहयोग या फिर हदबंदी। तो यहाँ पे पूछा गया कि सहयोग का हिस्सा नहीं होना चाहिए तो वो हो जाएगा हदबंदी नहीं होनी चाहिए। उसके बाद 27 नंबर क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा पानी के विषय संबंधित त्यौहार मनाते बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के साथ संज्ञानात्मक विकास के साथ साथ सामाजिक भावनात्मक पहलुओं को जोड़ने के लिए पर्याप्त अवसर प्रदान करता है। बच्चों को लोकगीत सुनाने या गाने के लिए प्रोत्साहित करना, प्रयोग, साक्षात्कार या फिर सर्वेक्षण। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा कि बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के साथ साथ सामाजिक भावनात्मक पहलुओं को जोड़ने का अवसर जो सबसे ज़्यादा प्रदान करता है वो है कि बच्चों को लोकगीत सुनाने या गाने के लिए प्रोत्साहित करना। बच्चों को लोकगीत सुनाने या गाने के लिए प्रोत्साहित करना। अगला क्वेश्चन दिया गया है, ईवीएस में किसी समस्या या चिंता से संबंधित विशेष सीमाओं को तोड़ने में निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी होगा? समूह चर्चा, प्रदर्शन, व्याख्यान या फिर फिल्म शो। तो इस क्वेश्चन का आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि समस्या और चिंता से संबंधित विशेष सीमाओं को तोड़ने के लिए जो सबसे प्रभावी होगा वो होगा समूह चर्चा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, ईवीएस कक्षा में प्रयुक्त निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रिया कौशल आयोजित करके विकसित किया जाएगा? अब यहाँ पे देखो फिर से क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं कि ईवीएस की कक्षा में प्रयुक्त निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रिया कौशल आयोजित करके विकसित किया जाएगा? अवलोकन कौशल, याद रखने का कौशल, दृश्य कौशल या फिर पहचानने का कौशल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अवलोकन कौशल। कौन सा? अवलोकन कौशल।
और यहाँ पे थर्टी नंबर और लास्ट क्वेश्चन दिया गया है, कक्षा में ईवीएस विषय का संपादन करते समय शिक्षक को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए? समूह चर्चा से, स्कूल आधारित आकलन से, विद्यार्थियों द्वारा सही उत्तर पर जोर देना, सामुदायिक स्थानों का भ्रमण। तो यहाँ पे किससे बचना चाहिए, मतलब क्या कार्य नहीं करना चाहिए एक शिक्षक को? तो विद्यार्थियों द्वारा सही उत्तरों पर जोर नहीं देना चाहिए। तो यहाँ पे हमारे थर्टी क्वेश्चन और जो पेपर था कंप्लीट हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।